Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं bread kheer की recipe. बहुत ही आसानी से और घर पर रखे हुए सामान का इस्तेमाल करके आप इस bread ki kheer को बना सकते हैं। जब कुछ मीठा खाने को दिल चाहे या फिर मेहमान आए हों, तब आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही कम वक्त में ये खीर बनकर तैयार हो जाएगी। अगर आपने हमारी bread ras malai और Bread Gulab Jamun की recipe नहीं देखी तो उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल recipes के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। bread ki kheer बनाने के लिए हमने 5 ब्रेड की स्लाइसेस ली है। अब एक मिक्सी के जार में इन ब्रेड स्लाइसेस को तोड़कर ऐड करेंगे। देखिए, ब्रेड स्लाइसेस को हम इसकी किनारियों के साथ ही तोड़कर इसमें ऐड कर रहे हैं और इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने bread को मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया और हमने 1 लीटर फुल फेट milk लिया है। इसमें हम 50 ग्राम milk powder ऐड कर देंगे और milk powder को हम दूध के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रह जाए। क्योंकि हम इसमें milk powder ऐड कर रहे हैं तो अभी हमने गैस की फ्लेम को ऑन नहीं किया। गैस की फ्लेम अभी ऑफ है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद ही हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। तो इस तरह से हमने दूध के साथ milk powder को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इस स्टेज पर हम इसमें 8 tbsp चीनी ऐड करेंगे। देखिए, चीनी की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें dry fruits ऐड करेंगे, तो आप अपनी पसंद के कोई से भी dry fruits इसमें ऐड कर सकते हैं। हमने 2 tbsp बादाम और पिस्ते ऐड कर दिए। साथ ही में इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक इसका एक चौथाई यानी कि पाव हिस्सा रिड्यूस ना हो जाए और बीच-बीच में इसे चेक करते रहेंगे। तो लो फ्लेम पर इसे पकते हुए 15 मिनट हो चुकी है। अब देख सकते हैं कि इसका एक चौथाई हिस्सा यानी कि पाव हिस्सा रिड्यूस हो चुका है और बीच-बीच में हमने इसे चेक भी किया था ताकि दूध बर्तन के तले में ना लगे। इस स्टेज पर हम इसमें 4 tbsp मलाई ऐड कर देंगे। देखिए, आप यहाँ पर मलाई की जगह 4 tbsp fresh cream भी ऐड कर सकते हैं। मलाई और फ्रेश क्रीम टोटली optional है। अगर आप ऐड करना चाहें तो करें, नहीं तो स्किप कर दें।
मलाई को हमने खीर में अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे bread, जिनको हमने पहले से ग्राइंड करके रखा हुआ है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और bread ऐड करने के बाद हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, लो फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो bread ऐड करने के बाद हमने खीर को दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर और पका लिया। आप देख सकते हैं कि कितनी गाढ़ी खीर बनकर तैयार हुई है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। देखिए, आप इस खीर को अभी भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन हम इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा करने के बाद दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़ में रखेंगे और फिर सर्व करेंगे। तो खाने के लिए तैयार है bread kheer. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।